Hello everyone, welcome back to your own channel market analysis. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं nifty 50 और bank nifty में क्या कुछ लेवल्स आगे चल के हमें देखने को मिल सकते हैं। एंड इसके अलावा दोस्तों बात करने वाले हैं कल कौन कौन से stocks में एक अच्छी मोमेंटम आ सकती है और आज किन किन stocks में एक बेहतरीन मोमेंटम हमें मिली जो हमने आज के दिन कैप्चर की है। तो डीपली एनालिसिस करेंगे, बने रहिए इस वीडियो पे एंड तक। सबसे पहले बात कर लेते हैं nifty 50 की। आज क्या हुआ दोस्तों, सीधी गैप अप ओपन हुई दोनों nifty और bank nifty, मतलब ओवरऑल मार्केट हमारा जो इंडेक्स था वो बिल्कुल बुलिश था। आज गैप अप ओपन होता है, बट होता क्या है दोस्तों, एंड ऑफ द डे इसमें काफ़ी गिरावट हमें देखने को मिलती है और जो कल का लो है उसके आसपास आके इसने क्लोजिंग दी है। अब जैसा कि मैंने आपको कल बताया कि अगर ये वाला लो यहाँ पे ब्रेक होगा तो सीधा सीधा जो फॉल है वो यहाँ तक आपको दिखाई पड़ सकता है। तो जो नेक्स्ट सपोर्ट हमें दिखाई दे रहा है वो 23,500 तक आपको इजीली दिखाई दे सकता है। इसमें आपको बिल्कुल भी सरप्राइज नहीं होना है। एंड अगर ये वाले लेवल ब्रेक होते हैं तो फिर आपको यहाँ पे एक ज़बरदस्त फॉल दिखाई पड़ सकती है, जो कि सीधा सीधा यहाँ से 1000 पॉइंट्स की गिरावट आपको इजीली देखने को मिल सकती है। नाउ अब हम बात कर लेते हैं nifty बैंक के बारे में। nifty बैंक की अगर बात करें तो बिल्कुल डे लो के आसपास इसने क्लोजिंग दी है। कल का लो भी इसने एक बार ब्रेक कर दिया था, लेकिन जो क्लोजिंग दी है बिल्कुल इक्वल इक्वल दी है। ठीक है, कल की जो क्लोजिंग है उससे नीचे आज के दिन जो है क्लोजिंग दी है, लेकिन जो कल का लो है उसके आसपास क्लोजिंग दी है। तो कहने का मतलब ये है, अगर कल के दिन इन दोनों का, ये दोनों कैंडल जो आपने दिख रही है, इनका जो लो है कल के दिन अगर ये ब्रेक होता है तो सीधा सीधा फॉल आपको दिखाई देगा इस लेवल तक का। ठीक है, अब यहाँ से डिपेंड करता है ये मार्केट में यहाँ से रिकवरी आएगी या फिर ये लेवल अगर ब्रेक कर जाते हैं तो फिर आपको बड़ा फॉल आपको दिखाई पड़ सकता है। वैसे एज पर माई एनालिसिस एक बार ज़रूर यहाँ से रिकवरी आनी चाहिए, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन काफ़ी दिनों से जो है अपना एक सपोर्ट का काम कर रही है और यहाँ से जैसी मार्केट आएगी तो एक बाउंस बैक लेगी, वो कितना भी अपसाइड में ले सकती है। फिर उसके बाद अगर ये अपने आप को सस्टेन नहीं कर पाई तो फिर गिरावट हो सकती है। तो इसका आप जो है ध्यान रख सकते हैं। यहाँ पे आने के बाद मार्केट जरूर वापस बाउंस बैक लेगी, तो इसका आप ध्यान रख सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों, कल के दिन हमने एक stock स्टडी कराया था Orchid ply industries. I hope आपको सबको याद होगा और आपने वीडियो भी कल के दिन देखी होगी। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, आप ना लाइक नहीं करते यार, दिस इज़ वेरी बैड. आपको एक बटन दबाने में आखिर होता क्या है मुझे समझ में नहीं आता। आपके लिए इतनी वैल्यूएबल कंटेंट मैं लेके आता हूँ, इतने अच्छे अच्छे stocks मैं आपके सामने स्टडी कराता हूँ, बट आप लोग लाइक नहीं करते, तो इससे मुझे दोस्तों डिमोरलाइजेशन होता है। तो आप मुझे मोटिवेट करने के लिए आप लाइक कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कल मैंने आप क्या बताया था कि इसमें 20% का अपर सर्किट लगाए, लेकिन मैंने आपको एक चीज़ और बताई थी साथ में कि आपको ये वाले लेवल देखने हैं। जैसे ये वाला लेवल यहाँ पे ब्रेक होगा फिर से आपको मोमेंटम दिख सकती है, कल भी दिख सकती है और आज के दिन फिर से दिखाई दी। 19% की मोमेंटम दोस्तों intraday में इसने बना के दी है।
हालांकि जो इसकी ओपनिंग है वो यहाँ पे हुई थी, पहले नीचे गया, फिर उसके बाद ज़बरदस्त इसमें जो है तेज़ी दिखाई पड़ी है और जो क्लोजिंग दी है वो यहाँ के आसपास दी है, 140 के आसपास। तो आई होप आपने इसको गेनफुली एंजॉय किया होगा, क्योंकि जो चीज़ें आपको बता दी जाती है कि भाई ये वाला लेवल्स है, इसको अगर क्रॉस करेगा तो एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है, तो फिर भी अगर आप उसको स्टडी नहीं करते हो अपने एंड पे तो दिस इज़ वेरी बैड। और जबकि आज के दिन भी मार्केट में काफ़ी गिरावट हमें देखने को मिली है और हमारे जो stock है काफ़ी अच्छे परफॉर्म कर रहे थे आज। नेक्स्ट stock आपको याद होगा सेनको गोल्ड। कल मैंने आपको इस लेवल के आसपास क्लोजिंग दी थी, जब मैंने आपको बताया था कि अगर ये वाली जो हमारी ट्रेंड लाइन है इसको अगर ब्रेक करेगी तो अच्छा मोमेंटम देगी। हुआ क्या कि सीधा ओपनिंग यहाँ पे होती है, एक ज़बरदस्त मोमेंटम देती है, करीब साढ़े चार परसेंट का मोमेंटम intraday में इसने बना के दिया। But by the way and by the end of the day इसने क्या किया, वापस क्लोजिंग एकदम जहाँ पे ओपन हुआ था उसी जगह के आसपास उसने क्लोजिंग दी है, मतलब प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे आ चुकी है। अब हम बात करने वाले हैं कुछ और नए बेहतरीन stocks के बारे में जिनमें एक अच्छी मोमेंटम हमें दिखाई पड़ सकती है। हालांकि मार्केट में थोड़ा सा प्रेशर है तो इस वजह से हो सकता है हमारे stocks कुछ ज़्यादा परफॉर्मेंस ना दिखाएं, बट कहना चाहूँगा कि जैसे ही मार्केट क्या करेगी, अपने आप को पुल बैक करेगी या थोड़ा सा भी यहाँ से अपर साइड में मोमेंटम दिखाती है तो हमारे stock जो है एक डबल परफॉर्मेंस दिखाते हुए आपको नजर आ सकते हैं। सबसे पहला stock है डॉलर इंडस्ट्रीज। आपने देखा होगा मैंने इस लेवल के आसपास स्टडी कराया था, इसने जो है यहाँ पे 40% का रिटर्न ऑलरेडी यहाँ पे बना के दिया हुआ था और आप अगर देखना चाहें तो आप देख सकते हैं ये फर्स्ट टारगेट था हमारा, ठीक है। फर्स्ट टारगेट हमारा ऑलरेडी अचीव हो चुका है। जैसे ही फर्स्ट टारगेट अचीव हुए उसके बाद इसमें क्या हुआ, प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिली है। अभी क्या हुआ है कि वापस से इसी जोन पे जो हमारा ये क्या है डिमांड जोन है, यहाँ पे बार बार ये सपोर्ट के आसपास आके बाउंस बैक लेने की कोशिश कर रही है। तो यहाँ से फिर से इसने क्या किया, आज के दिन बाउंस बैक लिया है, करीब 4 से 5% की मोमेंटम भी दिखाई है। अब अगर ये यहाँ पे सस्टेन हो जाता है और फिर ये अप साइड में मोमेंटम इजीली दिखाने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाएगा, तो इसको आप अपने एंड पे एक बार स्टडी कर सकते हैं। नेक्स्ट stock आपको याद होगा, मैंने पहले भी आपको स्टडी कराया हुआ है, ऑर्बिट एक्सपोर्ट्स। ये मैंने आपको इस जगह के आसपास स्टडी कराया था, छोटा सा मोमेंटम दिया, वापस घुस गया। फिर से आज मोमेंटम 10% का मोमेंटम दिखाया इसने, लेकिन इस ट्रेंड लाइन को यहाँ पे क्या कर रहा है, क्रॉस नहीं कर पा रहा है। अगर कल के दिन इसको क्रॉस कर देता है तो मोमेंटम जो है आपको अच्छी खासी देखने को मिल सकती है, इस पे आप जो नज़र बना के रख सकते हैं। Next stock Patanjali foods, I hope आपको याद होगा, मैंने आपको बताया था कि ये क्या है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे रेजिस्टेंस जोन है इसका, ठीक है। अगर इसको यहाँ पे ब्रेक करेगी तो एक अच्छा मोमेंटम मिलेगा। फाइनली इसने आज के दिन यहाँ पे जो है क्लोजिंग दे दी है। अब आई होप कि आगे चल के ये मोमेंटम जो है हमें कंटिन्यू दिखा सकता है, तो इसको भी अपने एंड पे स्टडी कर सकते हैं। एंड दोस्तों नेक्स्ट stock बताने से पहले आपको मैं बताना चाहूँगा कि बहुत सारे लोगों के कमेंट आ रहे थे, व्हाट्सएप पे मैसेज आ रहे थे कि सर हमें डिस्काउंट चाहिए, हमें जो आपकी क्लास ज्वाइन करनी है, हमें बहुत कुछ सीखना है। तो मैंने दोस्तों यहाँ पे डिसाइड कर लिया है कि मैं कुछ ना कुछ आपको जो है डिस्काउंट देने वाला हूँ, और वो डिस्काउंट सिर्फ और सिर्फ कब तक रहेगा दोस्तों, फिफ्टींथ ऑफ अगस्त तक आपका रहने वाला है। और ये डिस्काउंट कितना रहने वाला है, हर किसी कोर्स पे आपको 25% का डिस्काउंट मिलने वाला है। जो भी मेंबर इसके लिए एग्रेसिव थे कि उनको डिस्काउंट मिल जाए, बस उनको फटाफट से उसको ज्वाइन करना है। तो यहाँ पे मैंने दोस्तों 25% का डिस्काउंट दे दिया है। आपके intraday वाले में भी आपको डिस्काउंट मिलेगा एंड आपके एडवांस प्राइस एक्शन वाले में भी आपको डिस्काउंट मिलेगा और आपके ऑप्शंस वाले में भी डिस्काउंट मिलेगा। 25% का आपको डिस्काउंट मिलने वाला है। अपने जो ऑफर का नाम है वो रहने वाला है दोस्तों स्किल भारत। एंड जो कूपन कोड है आप वो यूज़ कर सकते हैं आई एन डी फिफ्टीन, ठीक है। आई एन डी फिफ्टीन अगर आप यूज़ करोगे कूपन कोड तो आपको यहाँ पे 25% का ऑफ मिलने वाला है हर किसी कोर्स पे, चाहे वो आप intraday वाला लेते हो, चाहे वो आप स्विंग वाला ले रहे हो, चाहे वो आप ऑप्शन वाला ले रहे हो, ठीक है। तो आप जाके फटाफट इसको ज्वाइन कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट stock के बारे में। तो नेक्स्ट है अपना F C L। F C L को आप देख सकते हैं काफ़ी दिन से मेरे रडार पे है। पहले हमने इस लेवल के आसपास स्टडी कराया था, काफ़ी अच्छा मोमेंटम इसने बना के दिया हुआ था। अभी ये क्या कर रहा है, एक ट्रायंगल चार्ट पैटर्न यहाँ पे बना रहा है, जैसे कि आपने देखा है, ठीक है। अगर ये यहाँ पे सस्टेन करने के बाद इसको ब्रेक करता है तो दोस्तों यहाँ पे एक ज़बरदस्त मोमेंटम हमें आगे चल के देखने को मिल सकता है। इस पर आप जो नज़र बना के रख सकते हैं। नेक्स्ट हो गया हमारा ग्रीन प्लाई इंडस्ट्रीज। इस पर आप जो कल के दिन भी नज़र रख सकते हैं। बहुत ही अच्छा चार्ट पैटर्न यहाँ पे बन रहा है। कई दिन हो चुके हैं, वन टू थ्री फोर, चार से पाँच दिन दोस्तों हो चुके हैं एक ही जगह पे अपने आप को सस्टेन कर रहा है। अगर कल के दिन मान के चलो यहाँ पे ब्रेक कर देता है तो एक ज़बरदस्त मोमेंटम हमें यहाँ पे देखने को मिल सकती है। आपको intraday प्लस स्विंग दोनों में आपको यहाँ पे मोमेंटम देखने को मिल सकती है। Last but not the least Eveready Industries, आप इसको देख सकते हैं। हमने इस जगह के आसपास स्टडी किया था, एक अच्छा मोमेंटम यहाँ पे हमने कैप्चर किया था। वापस से इसी जोन के आसपास आ चुका है। अगर ये अपने आप को यहाँ पे सस्टेन कर जाता है और एटलीस्ट ये जो इसका ये वाला लेवल है, जो इसका रेजिस्टेंस लेवल है, इसको अगर ये निकाल देता है तो एक मोमेंटम फिर से हमें दिखाई पड़ सकती है। इसको भी अपने एंड पे स्टडी कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, वैल्यूएबल लगी हो, तो प्लीज़ इसको लाइक करें एंड सभी दोस्तों में शेयर करें। एंड अगर आप नए हैं तो चैनल को करें सब्सक्राइब। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।